Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है और जो न्यू सब्सक्राइबर है उनका हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं ठीक हूँ और आप सब कैसे हैं?
हाँ जी, आप सब कैसे हैं बताइएगा। हम जबलपुर से आपका स्वागत कर रहे हैं अपने न्यू व्लॉग में। और आज का व्लॉग थोड़ा सा ना कुछ आर्ट एंड क्राफ्ट वाला होने वाला है। मैंने कुछ किया है वो आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ। थोड़ा सा दीपावली की जो हम तैयारी करते हैं उसमें मैंने कुछ चीज़ें बनाई हैं, वो आपको दिखाऊंगी। उससे पहले चूँकि आज करवा चौथ है, आप लोग जब ये व्लॉग देख रहे हैं तो करवा चौथ का फेस्टिवल है, तो आप सभी को करवा चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएं। मेरा करवा चौथ का व्लॉग जो है वो नेक्स्ट डे ही आएगा, तो ऑब्वियसली शुभकामनाएं टाइम पे पहुंच जाएं, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। और आज भी हम अंदर ही अपना व्लॉग शूट कर रहे हैं क्योंकि बाहर जो है पेंट का काम हुआ है और पेंट के स्मेल से मुझे बहुत प्रॉब्लम होती है, तो अंदर ही कुछ कुछ चीज़ें हम लोग ऐसे ही बैठ के कर रहे थे, तो सोचा चलो आप लोगों के साथ भी शेयर करते हैं। कैसा लगा, कैसा है, आप लोग ज़रूर से बताइएगा। और जो लोग ट्राई करना चाहते हैं वो लोग मेरे जैसे ट्राई कर लीजिएगा, मैंने पहली बार बनाया है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो, दीपावली के लिए जो मैं बनाने जा रही हूँ उसके लिए मैंने पुराने दिए लिए हैं और ये मेरे पास ये रोल रखा हुआ है जो बच्चों के कॉपी किताब में जिल्द चढ़ाने के लिए, कवर चढ़ाने के लिए आता है ना, वही ये रोल है। इसी से मैं बनाऊंगी। फेविकॉल ले लिया है और वाइट सीमेंट ले लिया है दोस्तों मैंने एक पैकेट, और इसे मैं थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करूँगी और उसी से चीज़ों को सेट करूँगी। एक गत्ते का टुकड़ा ले लिया है जो कि मुझे बेस बनाने में काम आएगा और इसे मैं सर्कल उसमें काट लूँगी शेप में। ये मेरे रीयूज़ करने वाले दिए हैं पिछले साल के और मैं इन्हीं को यूज़ करूँगी, चूँकि इनके ऊपर कलर होगा तो ये सब एक जैसे दिखने लग जाएंगे। और इन्हें मैंने एक बार पानी से ज़रूर से धुल लिया है ताकि डस्ट इनकी हट जाए। अब मैं सबसे पहले इसका सर्कल शेप काट लेती हूँ और फिर आप लोगों को दिखाती हूँ कुछ इस तरह का। बस मुझे बेस बनाना है और इससे ज़्यादा कुछ इसका इस्तेमाल नहीं है। तो इस तरह का मैंने सर्कल कट कर लिया है निशान लगा के, और अब मैं इसे इसमें फ़िक्स करूँगी। फ़िक्स करने के लिए मैं इस्तेमाल करूँगी वाइट सीमेंट को, और वाइट सीमेंट मैं घोल लेती हूँ। साथ के साथ मैं दियों को भी अरेंज करती चलूँगी। जितने दियों का मुझे बनाना है, कहीं पाँच कहीं छः, जितना भी मुझसे बन पाएगा मैं उसी हिसाब से इसको अरेंज करती जाऊँगी, लगाती जाऊँगी। तो मैं एक पाँच का बनाऊँगी और एक छः का बनाऊँगी, दो तरह के स्टैंड में बनाने वाली हूँ। और ये मैंने सेट कर लिया है। अब खोल लेते हैं वाइट सीमेंट, और थोड़ा थोड़ा ही मैं घोलूँगी क्योंकि ये सूखने लग जाता है और फिर सूखा हुआ इस्तेमाल नहीं होता है।
और इसे घोलना इतना इजी है ना दोस्तों, बहुत ज़रा से पानी में घुल जाता है और इसमें लम्स वगैरह भी नहीं पड़ते हैं। अब मैं हाथों से ही इसे फिल कर रही हूँ ताकि ये बारीकी से अंदर तक चला जाए। और इसमें पूरा एक मैंने लेयर चढ़ा दी है गत्ते के ऊपर वाइट सीमेंट की। चूँकि इसमें हमने फेविकॉल भी मिलाया है तो ज़्यादा परेशानी वाली बात नहीं है। इसमें मैं दियों को सेट कर दे रही हूँ और ये यहाँ पे फिक्स हो जाएंगे। तो ये वाले दिए मैं नीचे की तरफ तले में फिक्स कर रही हूँ और जो मैं बनाऊँगी पांच दियों का स्टैंड उसे मैं इसके ऊपर फिक्स करूँगी। तो अभी हमें इसे सूखने के लिए छोड़ना होगा करीब करीब डेढ़ दो घंटे। मैं इसे छोड़ दूँगी ताकि ये हवा लग के अच्छी तरह से फिक्स हो जाए। तब तक मैं दूसरी तरफ उनमें भी सी वाइट सीमेंट को डाल दे रही हूँ और सभी में मैं हाथ से डालूँगी। इन वाले दियों के बीच में मैंने सेंटर में दिया नहीं रखा है और मैं इसको बीच में होल दूँगी ताकि ये उसमें फिक्स हो सके। लेकिन किस तरह से दूंगी वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। जो हमने गत्ता काटा था उसका बीच का सर्कल मेरे पास टुकड़ा बचा हुआ है, वो सर्कल मैं इसमें फिक्स कर दूँगी ताकि अच्छी तरह से मुझे स्पेस मिल जाए, क्योंकि नाप मेरा यही है और ये स्पेस उसमें वर्क करेगा। और इसके ऊपर भी मैं वाइट सीमेंट अच्छी तरह से भर दूंगी। ये थोड़ा सा मैंने गाढ़ा कर लिया है क्योंकि पतला वाइट सीमेंट are पार चला जा रहा था, तो मैंने इसे थोड़ा सा गाढ़ा कर लिया है और वाइट सीमेंट ऐड कर लिया है, तो ये आसानी हो रही है मुझे इसे भरने में। इसे भी मैं एज it is सूखने के लिए छोड़ूंगी, लेकिन अच्छी तरह से इसे मैं फिक्स करूंगी। और हाँ, जो मैंने सेंटर में गत्ता लगाया है उसके ऊपर भी मैं पूरी फुल एक लेयर चढ़ा दूंगी वाइट सीमेंट की, और फिर उसे मैं हाथों की सहायता से एक राउंड शेप में इसमें डालूंगी ताकि वो मुझे फिक्स करते टाइम कोई प्रॉब्लम ना हो। बहुत जल्दी सूखना शुरू हो जाता है, इसलिए हमें थोड़ा सा जल्दी जल्दी ये काम करना होगा। और अगर आप बहुत अच्छा शेप देना चाहते हैं तो आप ब्रश अपने आसपास रखिएगा। मैंने हाथों से ही इस्तेमाल किया है और मैं पहली बार भी कर रही हूँ, तो काफ़ी सारे आइडिया मुझे ना लग रहे हैं। तो ये मैंने सेंटर में इसे भर दिया है और इसे मैं धीरे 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 जितना बड़ा मेरा गत्ता है उतना ही बड़ा सर्कल में थोड़ा सा गड्ढा कर दूँगी ताकि मेरे स्टैंड में ये आसानी से फिक्स हो जाए और मुझे कुछ करना ना पड़े। स्टैंड के साथ मैं इसे नहीं चिपकाऊंगी, ये हटाने बढ़ाने वाला मैं बनाऊंगी और एट ए टाइम ऐसा होगा कि ये फिक्स होने पे गिरेगा भी नहीं। तो वाइट सीमेंट सूखने से पहले मैंने इस तरह से इसमें गड्ढा कर दिया है और जो गत्ता है वो पूरी तरह से इसमें फिक्स हो गया है, वो बिल्कुल हिलेगा डुलेगा नहीं। तो इसे भी मैं शेप देने के बाद अब छोड़ दूँगी आधा एक घंटे के लिए, फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए, ये सूख गया है और कुछ इस तरह का ये बना है। देखिए, और ये जो है ना, मैंने सेंटर में जो गत्ता लगाया है इसके ऊपर आप एक दिया और रख सकते हैं, यानी कि पांच दिए नीचे, पांच दिए ऊपर और एक दिया और सेंटर में रखा जाएगा, तो ये हो जाएगा ग्यारह दियों का स्टैंड। तो अभी इसे कलर करूँगी मैं, ये सूख जाए तब तक मैं दूसरा स्टैंड भी बनाकर रेडी कर ले रही हूँ। दूसरा स्टैंड थोड़ा सा मैंने अलग बनाया है, उसमें छः दिए एक साथ मैंने यूज़ किए हैं और उसकी क्लिपिंग मैंने नहीं ली है क्योंकि प्रोसेस एकदम सेम है। ये रहा वो स्टैंड, इसको मैंने कलर कर दिया है अलट पलट के। और दो मैंने स्टैंड बनाए हैं एक जैसे, नीचे दिए तो एक जैसे लगाए हैं, बट ऊपर का शेप मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया है। तो मैंने इसमें गमलों में जो कलर लगाते हैं वो लगाया हुआ है, इसलिए शाइनिंग नहीं है। और बाकी मैं इकट्ठा सब आपको दिखाती हूँ।
ये कलर सूख गया है, मैं इस पर एक और कोट चढ़ाऊँगी ताकि जहाँ कहीं छूट गया हो वहाँ पे एक बार और अच्छे से हो जाए।
दोनों रेडी तो हो गए हैं, लेकिन मुझे ना छोटा वाला ही ज़्यादा क्यूट लग रहा है, ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग उसी में आई है और इस वाले में उतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं आई है। मुझे ऐसा एक्सपीरियंस हो रहा है, शायद मैं एक आध कोट और करूँगी तो ये अच्छी तरह से मैनेज हो जाएगा। बाकी बिल्कुल भी धक्का वक्का लगने से ये गिरने वाला नहीं है। काफ़ी अच्छा स्टैंड बना है, मैंने दो बार ट्राई भी कर लिया है इसे सरका के कि कहीं ये गिर तो नहीं जाएगा, बट हाँ ये काफ़ी पुख्ता काम हुआ है। और सबसे ज़्यादा क्यूट मुझे ये छोटू वाला लग रहा है, फाइव दियों का जो मैंने बनाया है, और ये छः दियों वाला मुझे थोड़ा सा ह्यूज भी लग रहा है। और पता नहीं क्यों समहाउ इसका शेप मुझसे बहुत अच्छा नहीं आया। मैंने नीचे स्क्वायर शेप में इसका बेस दिया था तो वो मुझे अच्छा नहीं लगा। मेरा मन था कि मैं इसे जलाकर भी आप लोगों को दिखाऊं, बट मम्मी जी ने मना कर दिया। उनका कहना है कि आप उसी दिन धनतेरस वाले दिन इसको जलाना, और उससे पहले इसमें शायद मैं अब पेंट कर दूं रेड कलर का तो इसमें शाइनिंग आ जाएगी। अभी जो गमले में हम कलर करते हैं मैंने वो इस्तेमाल किया है तो उससे शाइनिंग नहीं आई है इसमें। कलर तो हम अपने हाथ से कुछ भी कर सकते हैं, वो हमारी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है। कई लोग वाइट कलर के इसमें डॉट्स वगैरह भी रखते हैं तो ये और भी खूबसूरत लगता है, बट मुझे अभी इसमें और फिनिशिंग देने की ज़रूरत है जो मुझे लग रहा है बहुत ज़रूरी है। सो, यही थी मेरी एक छोटी सी क्रिएटिविटी जो मैंने रफ़ दियों से बनाया, रीयूज़ किया उनका। और I think मैं ऐसे एक तो और स्टैंड बनाऊंगी। मुझे बहुत मज़ा आया क्योंकि ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो गए थे। आप लोगों को ये कैसा लगा प्लीज़ कमेंट डाउन करना मत भूलिएगा, और मुझे कुछ सजेशन भी आप दे सकते हैं क्योंकि मैं अभी सीख रही हूँ। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, tata, bye bye.